हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग दोस्तों? मैं हूं जोगी और आप देख रहे हैं DramaPur. दोस्तों, सितंबर के महीने में कितने इलेक्ट्रिक टू व्हीलर सेल हुए हैं उसका डेटा आ चुका है। तो किसने मारी है बाजी और कौन रहा है फिसड्डी, सब बताऊंगा इसी वीडियो में, तो स्किप मत कीजिएगा, एंड तक जरूर देखिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे Instagram पे ही फॉलो कीजिए। Instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
¿Qué pasa? ¿Qué? <laughs>
Mil billones de estrellas en el cielo.
तो शुरू करते हैं दोस्तों नंबर टेन से। नंबर टेन पर इस बार जो कंपनी है उसे देख करके मुझे दुख तो काफ़ी हुआ है, मगर अचंभा बिल्कुल भी नहीं हुआ है, क्योंकि लगातार ये कंपनी खराब सर्विस दे रही है और अपने प्रोडक्ट की डिलीवरी भी काफ़ी देर से कर रही है, तो लोग इससे काफ़ी परेशान हैं। तो इसी वजह से लगातार इनकी सेल गिरती ही जा रही है और इस महीने ये कंपनी आ पहुंची है नंबर टेन पर। मैं बात कर रहा हूं Revolt की, और मुझे दुख इसलिए हो रहा है क्योंकि मेरे पास खुद Revolt की बाइक है। अगर सेल्स की बात करें तो पिछले महीने यानी कि अगस्त में Revolt ने सेल की थी 1646 यूनिट्स और इस महीने यानी कि सितंबर में इन्होंने सेल की है 836 यूनिट, यानी कि इस महीने इनकी सेल नेगेटिव में रही है। पिछले महीने के मुकाबले इस महीने 810 बाइक्स इन्होंने कम बेची हैं। नंबर नौ पर दोस्तों वो कंपनी है जो पिछले महीने थी दसवें नंबर पर। मैं बात कर रहा हूं ओकाया ईवी की। तो ओकाया का ओकाया फास्ट स्कूटर भी अब आ चुका है, तो जिस वजह से इनकी सेल बढ़ रही है। पिछले महीने की बात करें तो इन्होंने सेल की थी 878 यूनिट्स और इस महीने सितंबर में इन्होंने सेल की है 924 यूनिट्स, यानी कि कुल मिलाकर के 46 यूनिट्स इन्होंने ज़्यादा बेची हैं इस बार। बैनलिंग इंडिया जो कि पिछली बार था नौवें नंबर पर और इस बार है आठवें नंबर पर। सेल्स की बात करें तो इन्होंने पिछले महीने सेल की थी 1045 यूनिट्स और इस महीने सेल की है नौ यूनिट्स। पिछले महीने के मुकाबले इस महीने इन्होंने बयासी यूनिट्स कम बेची हैं, मगर फिर भी ये नौवें पायदान से कूदकर आठवें पायदान पर पहुंच गए हैं। नंबर सात पर है बजाज ऑटो। पिछले महीने भी बजाज ऑटो नंबर सात पर ही था। सेल्स फिगर की बात की जाए तो पिछले महीने इन्होंने सेल की थी पच्चीस सौ चौवन यूनिट्स और इस महीने इन्होंने सेल की है पच्चीस सौ सतहत्तर यूनिट्स। कुल मिलाकर के सिर्फ तेईस यूनिट्स ज़्यादा बेची हैं इस महीने, जो कि बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, बट फिर भी सातवें पायदान पर यह कंपनी बनी हुई है। नंबर छह पर है दोस्तों टीवीएस मोटर्स। टीवीएस मोटर्स पिछले महीने थी पांचवें नंबर पर और इस बार आप पहुंची है छठे नंबर पर, यानी कि एक पायदान नीचे गिर गई है। सेल्स की बात की जाए तो इन्होंने पिछले महीने सेल की थी बासठ सौ बयासी यूनिट्स और इस महीने इन्होंने सेल की है उनतालीस सौ बत्तीस यूनिट्स, यानी कि इनकी जो सेल रही है नेगेटिव में रही है। पिछले महीने के मुकाबले इन्होंने 2350 यूनिट्स कम बेची हैं। अब इनकी सेल डाउन क्यों जा रही है उसका तो मुझे रीजन पता नहीं, लेकिन जो मैं अनुमान लगा पा रहा हूँ वो ये है कि इनका जो 140 किलोमीटर वाला स्कूटर इन्होंने लॉन्च किया था अभी तक वो मार्केट में नहीं आया है, तो शायद कस्टमर चाहते हैं कि वही स्कूटर खरीदें और इसीलिए इनकी सेल डाउन जा रही है। नंबर पाँच पर है दोस्तों एम्पियर स्कूटर, जो कि पिछले महीने था नंबर चार पर और इस बार एक पायदान नीचे लुढ़क करके आ गया है नंबर पाँच पर। सेल्स की बात की जाए तो पिछले महीने उन्होंने सेल की थी छह हज़ार तीन सौ छियानवे यूनिट्स और इस महीने इन्होंने सेल की है छह हज़ार एक सौ नवासी यूनिट्स, यानी कि पिछले महीने के मुकाबले इस महीने इन्होंने 207 यूनिट्स कम बेची है, तो सेल इनकी डाउन ही रही है। नंबर चार पर है दोस्तों एथर एनर्जी, जो कि पिछले महीने थी नंबर तीन पर। अब ये नंबर तीन से लुढ़क कर नंबर चार पर जरूर आए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इनकी सेल डाउन रही है। सेल फिगर की बात करें तो इन्होंने पिछले महीने सेल की थी 6410 यूनिट्स और इस महीने एथर एनर्जी ने सेल की है 7435 यूनिट्स, यानी कि पिछले महीने के मुकाबले 1025 यूनिट्स इन्होंने ज्यादा बेची है, जो कि एक बहुत बढ़िया फिगर है। अब दोस्तों रहते हैं टॉप थ्री, नंबर तीन पर कौन है, नंबर दो पर और नंबर एक पर कौन है। तो नंबर तीन पर है हीरो इलेक्ट्रिक, जो कि नंबर एक पर भी रहा है, नंबर दो पर भी रहा है और ये अब खिसक करके आ चुका है नंबर तीन पर। इसके सेल फिगर्स की बात की जाए तो पिछले महीने उन्होंने सेल की थी दस हजार चार सौ छिहत्तर यूनिट्स और इस महीने इन्होंने सेल की है आठ हजार सत्रह यूनिट्स। पिछले महीने के मुकाबले चौबीस सौ उनसठ यूनिट्स इन्होंने कम बेची है, जो कि एक बड़ा डिफरेंस हो जाता है। तो हीरो को इस बारे में सोचना चाहिए और इंप्रूव करना चाहिए। नंबर दो पर है दोस्तों, गैस कीजिए कौन होगा। नंबर दो पर है ओकिनावा। तो ओकिनावा की भी सेल माइनस में रही है और ये नंबर दो पर है। ये नंबर एक पर भी रह चुका है, नंबर दो पर पहले भी रह चुका है और इस बार भी ये नंबर दो पर है। सेल फिगर की बात की जाए तो इन्होंने पिछले महीने सेल की थी पिचासी सौ चौवन यूनिट्स और इस महीने इन्होंने सेल की है बयासी सौ सतहत्तर यूनिट्स। पिछले महीने के मुकाबले इन्होंने 277 यूनिट्स कम बेची हैं और मंथ टू मंथ ग्रोथ इनकी नेगेटिव में रही है। नंबर वन पर कौन है दोस्तों, गैस कीजिए, सोचिए कौन होगा। नंबर वन पर है ओला इलेक्ट्रिक। नंबर छह से सीधा छलांग लगा करके नंबर एक पर आ चुके हैं। पहले भी तीन से चार महीने ये नंबर एक पर रह चुके हैं और पिछड़ करके नंबर चार, पाँच, छह पर ये पहुंच चुके थे।
और इस बार फिर से एकदम से छलांग लगाई है और नंबर वन पर पहुंच चुके हैं। इसका जो बड़ा रीजन मुझे नजर आता है वो ये कि इन्होंने जो एस वन लॉन्च किया था उसकी सेल काफ़ी ज़्यादा हुई है, और दूसरा ये फेस्टिवल सीजन पर दस हज़ार का जो ऑफ दे रहे हैं, डिस्काउंट दे रहे हैं, उससे भी काफ़ी सेल इनकी बढ़ी है। तो इस वजह से मुझे लगता है कि ये एकदम से छलांग लगाकर नंबर वन पर पहुंच चुके हैं। दोस्तों ये तो मैंने बताया top ten electric two wheelers का सेल फिगर। इसके अलावा कुछ लोग कहते हैं कि यार टॉप फिफ्टीन तक का हमें बताओ, तो देखिए टॉप टेन का तो मैं बता चुका हूं ऑलरेडी, तो इलेवन से लेकर फिफ्टीन तक का भी एक बार आपको बताया था। मैं सेल फिगर नहीं बताऊंगा, सिर्फ इतना बताऊंगा कि नंबर इलेवन पे कौन है, ट्वेल्व पे कौन है, इस तरह से। तो एक बार देख लीजिए। तो नंबर इलेवन पर है प्योर ईवी। मुझे जरा भी अचंभा नहीं होगा अगर अगले महीने नंबर इलेवन पर Revolt मोटर्स आ जाती है तो। नंबर ट्वेल्व पर है जितेंद्र ईवी। नंबर थर्टीन पर है ट्वेंटी टू मोटर्स, जिसका स्कूटर बाउंस इन्फिनिटी आपको देखने को मिलता है। नंबर फोर्टीन पर है Gorin E mobility private limited गेमोप्रोन। नंबर फिफ्टीन पर है के एल बी कोमाकी। कोमाकी का आपने नाम सुना ही होगा। एक अगर बोनस पॉइंट की बात करूं दोस्तों तो टॉर्क मोटर्स इस बार रही है सोलह नंबर पर। आप लोग जानते हैं कि सिर्फ पुणे में इन्होंने अभी तक बाइक की डिलीवरी की है, पुणे के अलावा किसी और शहर में इन्होंने बाइक्स की डिलीवरी अभी शुरू नहीं की है। दोस्तों ये जो मैंने सेल्स फिगर बताया है सितंबर के महीने का, इसमें मेरे लिए जो सबसे सरप्राइजिंग खबर थी वो थी Ola की तरफ से। छह नंबर से कूदकर सीधा नंबर एक पर ये पहुंच चुके हैं। और सबसे ज्यादा दुखी करने वाली जो खबर थी वो थी Revolt की तरफ से। आठ से सीधा कूदकर ये दस पर आ चुके हैं और मुझे लग रहा है अगले महीने तक ये टॉप टेन से बाहर ना चले जाएं। तो आप लोगों को सबसे सरप्राइजिंग खबर कौन सी लगी है वो comment बॉक्स में मुझे जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और DramaPur को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।